हेलो दोस्तों मैं सुजीद क्मार एडवांस एक्सल चैनिंग सेंटर आपका स्वागत करतव हमारे नए कोर्स एडवांस एक्सल बित फॉर्मुला एक्सल की लेटेस वर्जिन है एक्सल तुटाउजन टुटाउजन टुटाउजन टूटउटूटीवन लेटेस वर्जन हम आपके साथ डिस्कस करेंगे सबसे परे हम बात करते हैं कि वाट इज एक्सल एक्सल है क्या एक्सल जसलाई के डीजिटल रजिस्टर अगर हम इमेजिंग करें कि जब हमारे पुराने जवाने में जब हम कंप्यूटर यूज नहीं किया करते थे तो एक्सल पर होने वाली सारी काम जो है हम रजिस्टर भी किया करते थे हैं कि आप सायद अभी भी जाएं तो जो लाला की दुकान है यह जो मरबारी लोग हैं साहुकार लोग इस तरह कि पीली कर लाल की जो रेजिस्टर रहें रेजिस्टर इस्तमाल होता है लोग भही बोलते हैं इसके अंदर इस user तो जो इसके अंदर यूजटर आप इसकूल में पढ़ते थे तो आपकी टीचर थे जो आपकी अधेंस कुछ इस तरह की लिया करते थे आपकी office के अंदर भी इसी तरह के इस्तमाल होता था जैसे की security guard बाहर बैठा है, in out के लिए, जो भी transaction है, कुछ लेना है, receiving है, उनके लिए इस्तमाल की जाते हैं, तो अभी भी ये register इस्तमाल की जा रही है, और इस register पर होने वाले सारे काम को Excel में हम कर सकते हैं, जी हाँ, Excel में हम कर सकते हैं, तो बात करते हैं, कि हम Excel में क्या क्या कर सकते हैं, सबसे पहले हम बात करते हैं, डेटा इंटरी, एक्सल में हम किसी भी तरह की जो डेटा है, उस डेटा का इंटरी कर सकते हैं, डेटा स्टोर कर सकते हैं, या डेटा को रख सकते हैं, जैसे कि मान दिजिए कि आपको बुला गया है कि भाई, जो जो में आफिस में कब आ रहा है कब जा रहा है उसका इसाथ किताब रखो तो इस सारी चीज़ें किहां रखोगे आप excel में रखोगे क्योंकि एक्सल बना बनाया एक पैटफॉर्म है जिसको यूज करना पड़ेगा पर्चेज करना पड़ेगा इसमें ऐसा नहीं है लेकिन अगर डेटा स्टोर कर रहे हैं एक चीज़ का ध्यान रहे कि कि इक्सल इसन नौट जीन है डाँ डेटावेश कि बहुत सारे लागा देते हो तो पासवर्ड को इजली ब्रेक किया जा सकता है यह आप पासवर्ड लगा के भूल जाते हैं तो Microsoft यहां clear कहता है देखिए यहां पर clear भूल ला है कि if you lost and forget the password it cannot be recovered तो आप पासवर्ड भूल गया है तो आपका recovery नहीं होगा data आप नहीं होगा पासवर्ड के ब्रेक किया सकता है आपके एक्शन फाइल क्रप्ट हो सकती जब बड़ा होगा तो बड़ी फाइल होगी तो या किसी ने आपकी file system access किया तो इसको हम डेटाबेस नहीं मान सकते हैं तो डेटाबेस जो होगा डेटाबेस नहीं मना सकते सब्सक्राइब इस तरह का डेटा इस तो करेंगे तो हम इस टोर करेंगे इस मिस्लैनियस और अनलेटिक्स डेटा को स्टोर करेंगे इससे यह मतलब सॉट मिदिम इंटरप्राइज इस सी लोग जो की एक्सल का यूज करते हैं क्योंकि उनके पास बहुती स्मॉल या बहुती छोटा डेटा है माल लीजिए उनके पास डेटा का ये माउंट है वह आठ जार दस जार से हम जैसे लोग है हमारे पास मुश्किल से मतलब कि देर दोस्तों इस्टोडेंट महीने में आते हैं तो इन करते हैं मिसलेनियस मिसलेनियस चोटे मुटे रिकॉर्ड अमाले जी कि आप टैली इस्तिमाल करते हैं अपने एकाउंटिंग के लिए तकि फिर भी आप जो पेटी कैस है जो ऑफिस के छोटे मुटे खर्चे हैं उसका रिकॉर्ड हमेशा आप एक्सल पे ही रखेंगे रीच क्या रिप्र करते हैं या फोटिस्ट क्लेया या तीन रुपए की चाय किसी को पिलाया फुकर को जाएगी तो अब बात करते हैं जैसे की कि आपकी सेल्स के लिए आपका शायक्ष वोर्स जैसे बड़े-वड़े लेकि जब उसको करना होगा तो उसकी डेटा को एक्सल पर रखना होगा जैसे माने जिए कि आपको मांत वाइस टोटल सेल दिखाना है तो पूरे साल का डेटा एक्सल पर डाउनलोड करके रखेंगे तभी उसकी उपर टेबल या किसी और तरीके या फॉर्मले से हम स्मिलाइज भी करेंगे उसको और रिपोर्ट त्यार करेंगे तो डिपोर्ट जब बनेगी तो बैकेंड में हमें उसकी डेटा तो चाहिए ही चाहिए इसमें एक चीज मैंने क्लियर किया एक्सल के अंदर में डेटा इंट्री या डेटा स्टोर कर सकते हैं अब इसका जो दूसरा यूज है और दूसरा यूज है काल्कूलेशन काल्कूलेशन मतलब की तो आपकी ताब जो और गटा अगुला वहाँ देखिककर के लिए अभी तक जो मैंने यूज किया है इसमें सबसे बेस्ट शॉफ्ट यर है आपका एक्सल क्योंकि आप एक्स्स तो इसका ग्रोध क्या होगा इसका ग्रोध क्या होगा अभिष्क्राइड क्या होगा लिए हम क्या करेंगे कि mathematical formula जो होता है अब इस एक्सल में या फॉर्मूला बार में बहुत सारे फॉर्मूले हो सकते हैं लेकि आप अपना mathematics भी यूज कर सकते हो जैसे कि mathematics कहता है quarter two minus quarter one latest minus oldest divided by oldest latest minus oldest divided by oldest simple सा हमने कर लिया अब यह सेम चीज़ यहां पर करना है तो कैसे करें इसके लिए हम simple सा board mass method को रखते हुए latest minus oldest divided by oldest कर दिया और हमने यहां पर पर्सेंटेज ले लिया आपके सामने पर्सेंटेज आ गया है यह हमारा है अब कैलिकुलेशन का यूज हम कर चुके हैं अब कैलिकुलेशन के बार जो आता है तीसरा point और तीसरा point होता है कि आपका analytics कर लिजिए यह एलाइज कर लिजिए युद्ट कर सकते हैं तो सब्सक्राइब और आपे पास कोई डेटा आया हुआ यहां पर अब मुझे क्या करना है कि इस सेल के अंदर मान लिजिए कि सिटी में किस पर्षन में टोटल कितनी रिवन्यूजिनेट की है अब इसको जानने के लिए हमें बस कुछ मिनट क्या कुछ सेकेंड की टाइम लगेगा हमने प्रिवट टेबल लगाया नेम रखा सिटी र सामने है अब इसको और फॉर्मेटिंग करना है तो आशारी रिप्रेजनेशन करना है तो इसली हम कर सकते हैं अब डायनमिक डेश्वोट की बात करते हैं तो जैसे मालेजिए कि आपको आपको बारा महीने की रिपोर्ट बनाने है मंतली आपको जहाए अपना सेल्स कंपेर करना है कि आपको कंपेर करना है तो अब बात करना है तो आप क्या है कि अगर मंत में हर महीने आपको क्या करना होगा है पर महिने के बारा फाइल बनाने पड़ेगी पीपीटीए करते हैं अपरील में किसी का दिखा रहा है उसने अपरील में इतना है पिर आप फोल्टर पर जाओंगे जनवरी को पिन करोगे एक्सल के अंदर में आप ड्रॉपडाउन बना ले कि यहां पर हम यहां पर डॉपडा तो रिपोर्ट पुरा जनवरी हो जाएगा अब यहां इसलिए हम यूज करते हैं अपना एक्सल के लिए लिटेक्स रिपोर्ट रिप्रजेंटेशन यहां डायनमिक डैश्मोड के लिए चौथा तो सबसे ज़्यादा इंपोर्टेंट है सेरिंग हमें किसी को रिपोर्ट बहु हाँ वसल cash करते हैं की यहां फोर्ट करक्त ही सेसे करने क्लिए चंप आप ईप्री करने के लिए आप तीन सुंशने का साफ्ट्रेंग नहीं करेंगा हुँ कि शी और नहीं देए तो करने का अगर कुछ भी नहीं हुआ तो आप क्या करेंगे सीधे जाएंगे अपने जीमेल पे और अपना जीमेल से ही ओपन कर लेंगे है ओनली फोर जीमेल तो जीमेल पे भी ओपन कर लेंगे इसलिए एक्षल प्रफेक्ट है डेटा स्टोरीज कैलकुलेशन डेटा अनाटिक्स और रिपोर्ट्स रिप्रजेंटेशन और डेटा शेरिंग आपको कैलकुलेशन याप मालेश को इस्टोर करना है तो एक्षर करना है आप कालकुलेशन करना करनाерь है कमिशन करना अपना सेल्स रेषयो कालकुलेट करना या किसी क Angst मालकिल इस एक करना है और किसी वी अब बात करेंगे कि आखे एक्सल हमें मिलेगा कहां से तो देखिए मोश्टरी के पास तो एक्सल है फिर भी आप चाहते हैं को परचेज करना तो आपको माइक्रोसॉफ्ट देगा तो आपको सर्च करना है ओफिस आपको मिलता है या फिर आप यहां पर ले सकते हैं यहां पर लेकिन क्या ओफिस 365 जो है वही आपका भी जो बेटर चल रहा है इसमें 21 में बहुत सारी नए फीचर्स आये हैं बहुत सारी नई फॉर्मली जाए हैं जो कि हम आपके साथ डिसकस करेंगी इस कोर्स के अंदर में अगर आप माइक्रोसॉफ्ट लेना चाहते हैं तो आप आप ऑफिस 65 को परचेश कर सकते हैं इसका मंतली 400 या 500 सिस्टम छेजार रोपे यरली इसका लगता है इसमें आपको वन टीवी का जो है आपको जाते इसमें आउटलोग वन ड्राइब से मिल जाएगा मैं एक बाद दिखा जैता हूं इसके पैकेजेश हैं अगर मैं इसको प्रस्टनली और फैमिली बात करो तो यह आपका एशिक्स वन टीपल लाइन का छे रहते हैं छे पीपल्स के लिए शे कंप्यूटर्स के लिए है और एक कंप्यूटर के लिए आपको 4899 यह लगता है इ इसमें आपको वर्ड एक्सल पाउप्वाइंट आउट्रूप टीम्स वन ड्राइव यह आपके सामने मिलता है और इसको आपने पीसी टैबलेट सब्सक्राइब कर सकते यह आपका विंडोज मैक और टीनों पर अप्लीकेबल होता है और इस तारी फीचर इसको बाए कर सकत यूज़ करते हैं तो सब्सक्राइब करिंगे अरहिसि कोर्स में आप को सब्सक्राइब करने और मेरे साथ वीडियो जो आपको मिल जाएगी आप सारी वीडियो एक जगह पर चाहते हैं साथ में आपडेटेड चाहते हैं सेंपल फाइल आर्टिकल्स और इसके पढ़ना चाहते हैं तो आप क्या करें मेरे साथ मेरे एप पर जुड़ जाएं या मेरे साथ लाइप लाइप लास पर जुड़ जाएं लाइप लेफसाइट बार सकते हैं या इसकी वह जान सकते हैं आप का लिंक जो है डिस्किप्सिन में डला हुआ है मॉवाइल एप के तुरू भी जूर सकते हैं उसके लिए आपको क्या करना हुआ अध्सल्यमास ट्रेंग सर्श करना होगा एकसलिमास ट्रेंग सच कीज़ें प्ले स्टूर के मिल जाएं दोनों का लिंक इस विडियो की सक्षिस न होज़े लिए या फिर वीडियो खलास के लिए द्ला प्लेट आपके तैंक यू